अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता, बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1/3 कटोरी आटा लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डालूंगी ताकि ये नमकीन रहे, मतलब जो डो बनाएंगे हम वो नमकीन रहे। और इसमें अब मैंने ऐड किया है 2 चम्मच ऑयल। उसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका डो बनाऊंगी। डो को बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखना है। तो डो यहाँ पे बनके तैयार है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का है, इसी तरीके से होना चाहिए, मीडियम में है ये। अब इसको हम साइड में रखेंगे रेस्ट के लिए। और मैंने यहाँ पे 4 उबले हुए आलू लिए हैं, इनका छिलका निकाल लिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ, 4 से 5 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आप तीखा अपने हिसाब से रख सकते हैं। और 1 चम्मच मैंने इसमें अब डाला है गरम मसाला, 1 चम्मच चाट मसाला। और अब इसको हम अच्छे तरीके से हाथ से ही मैश कर लेंगे। अगर आप हाथ से मैश नहीं करना चाहते हैं तो आप आलू को कद्दूकस करके भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब इसको देखिए इसी तरीके से अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और इसका डो टाइप का बना लें। कुछ इस तरह से ये बन जाएगा। तो अभी मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको साइड में रखेंगे। आटे को 15 से 20 मिनट रेस्ट करने का टाइम मिल चुका है। और मैंने यहाँ पे देखिए 2 लोई लिया है और अब इस पर थोड़ा सा मैंने आटा लगाया है। उसके बाद इसको इस तरह से बेल लूँगी। इसको बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, मीडियम में ही बेलना है। तो इसको देखिए मैंने इतना बड़ा बेला है। अब इस तरह से मैं सेंटर से इसे कट कर लूँगी, 2 पार्ट में डिवाइड कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे पानी लिया है। अब इसके साइड्स पे इस तरह से पानी लगा लेंगे। आप यहाँ पे पानी के जगह पे मैदे का घोल भी लगा सकते हैं। उसके बाद आलू का थोड़ा सा मिक्सचर मैंने लिया है। फिर इसको इस तरह से देखिए, ये इस तरह से हमें कोन टाइप का इसे बना लेना है। ये देखिए, तो इसको कुछ इस तरह से अच्छे से चिपका लेंगे। इसमें चिपकाने का ध्यान रखिएगा, पानी अच्छे से लगाइएगा, अच्छे से चिपकाइएगा, वरना ये अगर तेल में डालने पे खुल जाएगा तो तेल ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने टोटल 8 पीस बना के तैयार कर लिए हैं। अब इनको मैं फ्राई करूँगी।
फ्राई करने के लिए भी मैंने तेल गर्म होने को रख दिया था। लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में इसे फ्राई करना है। बहुत ही इजी रेसिपी है, एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। और बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप आलू का मिश्रण तैयार करके रात में ही रख सकते हैं, बस सुबह में उनको इस तरह से स्टफ्ड करके लंच बॉक्स में दे दें, उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसका लुक भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है, बिल्कुल न्यू शेप का है। और अब देखिए मैंने इसको स्पून से पलट लिया है। इसी तरीके से अच्छे तरह से पलटते हुए इसको गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में। तो अभी ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कलर आ चुका है। इसको और ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, ये क्रिस्पी भी हो चुका है। इसी तरीके से मैंने इसको पलटते हुए फ्राई किया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। अब मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आया है, टेस्ट में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसी तरीके से बचे हुए पीसेस को फ्राई कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। जल्दी मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।